दोस्तों सभी को मेरा नमस्कार आज हम नमकीन आलू का बनाने जा रहे हैं देखिए हमने आलू छील लिया है अब इसको हम कद्दू कसमें कसेंगे लिसेंगे नहीं जाए है जाए है नहीं जाए है भी हमारा अलू जिशा गया है वी तेखिए हमारा अलू जिशा गया है और हमने इसको थोड़ा सा मोपाही की सा है अब इसको अच्छे से हम पानी से दूलेंगे तीन-चार बार जाहें दूलने इसको अच्छी तरीके से एकदम सॉफ्ट हो गया है अब इसको हम साफ कपड़े में हल्का से सुफाएंगे पानी को हाँ देखिए सूख गया है अब इसमें हल्का सा हल्डी पौडर मिला के तप्राई करेंगे हाँ वो आलू पीन में नमकीन में मिलाने के लिए हम फली क्या करते हैं हल्का सफाई कर रहे हैं अब तक हाँ दोस्तों यह सूफ गया है इसको हम तेल में प्राई करेंगे यह हमने डाल दिया है हम फूल गैस पर फ्राई कर रहे हैं जैसी में नहीं किये हैं इसको थोड़ी देर दर पकाएंगे तक ही ब्राउं हो जाए तब निकालेंगे हल्का ही ब्राउं होने लगेगा तो इसको निकालेंगे प्रेट में हां देखिए मेरा ब्राउं हो रहा है इसको हमकी निकालने वाले हैं इस तरीके से दुबारा हम डालेंगे इसमें पूरा बनके रेडी हो गया है अब इसमें हम चल हैं मिलाने नमक इसमें हम फ़ली मिलाएंगे इसमें मिलाने चल नहीं है थोड़ा और साघ्वाचित्वफजा थोड़ा साथि कि इसने में चाट मसाला मिला रहे हैं थोड़ा साथ नमक मिला रहे हैं दो इसको हम पूरा इस तरह से दोस्तों देखिए इसमें हमने मुंफली भी मिलाया हुआ था जो मुंफली हमने फ्राइ किया था हम सब इसमें मिला दिये हैं यह मेरा आलू का कहते हैं नमकीन तयार हो गया दोस्तों इस तरफ से आप भी बनाईएगा और अपने घर वालों बच्चों को सभी को खिलाईए और मेरा तरीका अगर पसंद आया है तो मेरे चैनल को लाइक से सब्सक्राइब करिए दोस्तों धन्यवाद